नमस्कार दोस्तों, मैं शुभम स्वागत करता हूं हमारे और आपके यूट्यूब चैनल Online Process में। दोस्तों अभी यहां पर आधार कार्ड से पैन कार्ड लिंक का यहां पर एक नया वेबसाइट जारी किया गया है। पहले दोस्तों आपको मालूम होगा कि इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के ऑफिशियल वेबसाइट से इसका यहां पर आधार कार्ड को पैन कार्ड से लिंक किया जाता था, लेकिन दोस्तों अभी आप उसको ओपन कीजिएगा तो वो वेबसाइट अभी मेंटेनेंस में है, वो अभी बंद कर दिया गया है अपग्रेड के लिए। लेकिन दोस्तों एक नया वेबसाइट है, एक दूसरा तरीका है जिसके माध्यम से आप आधार कार्ड को पैन कार्ड से लिंक कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, दूसरे तरीके के माध्यम से आप आधार कार्ड को पैन कार्ड से लिंक कर सकते हैं। कौन सा वो तरीका है, कैसे करना है, इसके बारे में संपूर्ण जानकारी बताएंगे। दोस्तों अभी आधार कार्ड से पैन कार्ड लिंक ओटीपी और फिंगरप्रिंट दो माध्यम से आप कर सकते हैं। ये दोस्तों दोनों एक एक्स्ट्रा वे के माध्यम से एक होगा। जैसे आधार कार्ड से पैन कार्ड लिंक करना एक ओरिजिनल वे होता है जिसके माध्यम से अभी यहाँ पर वो अभी बंद किया गया है इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के माध्यम से। लेकिन दोस्तों एक दूसरा तरीका हम लोग निकाले हुए, दूसरे वेबसाइट के माध्यम से आपको यहाँ पर आधार कार्ड से पैन कार्ड लिंक करना है। कैसे लिंक करना है इस वीडियो में हम आपको पूरी जानकारी बताएंगे। और साथ ही साथ दोस्तों उसमें आप ओटीपी के माध्यम से भी, अगर आधार कार्ड में आपका मोबाइल नंबर लिंक है तो ओटीपी के माध्यम से कर सकते हैं लिंक। अगर आपका आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक नहीं है तो आप फिंगरप्रिंट के माध्यम से भी लिंक कर सकते हैं। दोनों का प्रोसेस मैं यहाँ पर इस वीडियो में बताऊंगा, तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा स्टेप बाय स्टेप। दोस्तों मैं वीडियो थोड़ा सा कम बना रहा हूँ क्योंकि मैं अभी कुछ ज़्यादा बिजी चल रहा हूँ, अपना बिजी शेड्यूल के कारण मैं अभी वीडियो रेगुलर नहीं हो पा रहा हूँ। लेकिन दोस्तों इस मंथ के लास्ट लास्ट तक मैं टोटली फ्री हो जाऊंगा और रेगुलर आपको वीडियो मिलते रहेगा, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखिएगा। तो चलिए दोस्तों हम आपको पूरा प्रोसेस समझाते हैं, उसके लिए आपको पीसी स्क्रीन पर चलना होगा। तो चलिए पीसी स्क्रीन पर चलते हैं। फाइनली दोस्तों अभी हम इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के ऑफिशियल वेबसाइट पर हैं। यहाँ पर लिंक आधार पर हम अगर हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपके सामने एक एरर आएगा जो इस प्रकार से रहेगा कि this link Aadhaar service has been upgrade upgrade. यहाँ पर अपग्रेड के लिए ये अभी गया है। यहाँ पर एक नोटिस निकला है सात दो हज़ार बाईस को, यहाँ पर तीन तीन दो हज़ार बाईस को एक अपग्रेडेशन के लिए ये गया हुआ है। जल्दी इसका नोटिफिकेशन आएगा। यानी दोस्तों अभी फाइनली यहाँ पर ये हो गया है कि आपका इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के माध्यम से ये अभी अपग्रेड के लिए गया है। तो आखिर अब ये आधार कार्ड को पैन कार्ड से हम लिंक कैसे करेंगे? दोस्तों पहले आप समझिएगा कि अभी बीच में यहाँ पर पैन कार्ड करेक्शन होना बंद हुआ था। जी हाँ दोस्तों, बीच में पैन कार्ड करेक्शन होना बंद हुआ था, फिलहाल अभी यहाँ पर चालू हुआ है। और अभी जिनका भी आधार कार्ड से पैन कार्ड लिंक है सिर्फ उन्हीं का यहाँ पर पैन कार्ड करेक्शन हो रहा है नॉर्मल वे से।
अब दोस्तों जिनका यहाँ पर आधार कार्ड में ओटीपी के माध्यम से या फिर फिंगरप्रिंट के माध्यम से अगर आप ई यहाँ पर ई केवाईसी के माध्यम से अगर आप करेक्शन करते हैं तो आपका यहाँ पर केवाईसी आपका करेक्शन होगा। अन्यथा यहाँ पर सोचिएगा कि मैनुअल डॉक्यूमेंट के साथ हम करेक्शन कर ले तो अभी ये पॉसिबल नहीं है आपका, जब तक आधार कार्ड से मोबाइल नंबर लिंक नहीं होगा। तो चलिए मैं आपको तरीका बताता हूँ। सबसे पहले मैं आपको ओटीपी वाला तरीका बताऊंगा और सेकेंड में मैं दोस्तों आपको फिंगरप्रिंट वाला तरीका बताऊंगा। दोनों तरीका में से आपको कौन सा बेस्ट लगा आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो चलिए मैं यहाँ पर सबसे पहले आपको एक लिंक बताता हूँ। ये लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। यहाँ पर डायरेक्ट आने के बाद इस इस लिंक पर आने के बाद दोस्तों यहाँ पर ये समझिए कि ये किस चीज़ के लिए लिंक है। ये ये लिंक है आपको यहाँ पर एड्रेस अपडेट के लिए, यानी दोस्तों आपका पैन कार्ड में एड्रेस अपडेट के लिए ये लिंक है। अगर आपका आधार कार्ड लिंक नहीं है पैन कार्ड में तब पर भी आपका यहाँ पर इस वे, इस वे से आपका यहाँ पर आपका आधार कार्ड लिंक हो जाएगा पैन कार्ड से। क्योंकि दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपसे पैन नंबर मांगा जा रहा है और आधार नंबर मांगा जा रहा है, क्योंकि ये आधार नंबर मैंडेटरी है। और मोबाइल नंबर मांगा जा रहा है, ईमेल आईडी और एड्रेस अपडेट आप यहाँ पर डिजी लॉकर या फिर आधार ई केवाईसी के माध्यम से आप लेना चाहते हैं वो यहाँ पर सेलेक्ट करना है और यहाँ पर कैप्चा को फिल करना है और I agree पर करके जाकर के सबमिट करना है। जैसे दोस्तों यहाँ पर आप पैन नंबर और आधार नंबर को फिलअप करके सबमिट करते हैं तो आपके पास एक आधार कार्ड में जो मोबाइल नंबर लिंक है उस पर एक ओटीपी चला जाता है। तो चलिए मैं यहाँ पर डिटेल को फिल कर लेता हूँ। मैंने यहाँ पर डिटेल को फिल कर लिया। अब यहाँ पर सबमिट पर मैं क्लिक कर लेता हूँ। सबमिट पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं वेरीफाई your detail. एक बार हमें वेरीफाई करने के लिए ये बोला जा रहा है तो मेरा यहाँ पर सारा डिटेल सही है। मैं फिर से कैप्चा को फिल करूंगा। कैप्चा फिल करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर सबमिट I agree पर क्लिक करना है और सबमिट पर क्लिक कर देना है। सबमिट पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपका आधार कार्ड में जो मोबाइल नंबर लिंक रहेगा उस पर ओटीपी आएगा। बट दोस्तों अभी यहाँ पर कुछ प्रॉब्लम के वजह से ये ओटीपी नहीं भेज पा रहा है, लेकिन फिलहाल हमारे मोबाइल पर वो भी ओटीपी आ चुका है, बट यहाँ पर सबमिट करने का ऑप्शन नहीं आ रहा। तो आप एक बार फिर से ट्राई कीजिएगा, यहाँ पर ओटीपी सबमिट करने का ऑप्शन आएगा और उसके बाद आप आगे बढ़ सकते हैं। तो चलिए मैं एक बार फिर से ट्राई कर लेता हूँ। फाइनली दोस्तों अभी आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर दोबारा ट्राई किया तो मेरा यहाँ पर आधार बेस जो ओटीपी है वो ओटीपी फिलअप करने का हमें ऑप्शन मिल चुका है। तो मैं यहाँ पर अपना ओटीपी को फिल कर लेता हूँ, कैप्चा को भी यहाँ पर फिलअप कर लेता हूँ क्योंकि मेरे यहाँ पर ओटीपी आ गया है। तो मैं I agree पर क्लिक करूंगा और सबमिट पर मैं क्लिक कर लूंगा। सबमिट पर क्लिक करने के बाद दोस्तों हमारा ये सबमिट हो जाएगा और एड्रेस चेंज में चला जाएगा और यहाँ पर हमारा आधार कार्ड से मोबाइल नंबर यहाँ पर पैन कार्ड भी लिंक हो जाएगा। फिलहाल दोस्तों अगर आपको आधार कार्ड से पैन कार्ड लिंक है या फिर नहीं लिंक है कैसे चेक करना, अगर इसके बारे में जानना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में एक और लिंक रहेगा, वहां पर लिंक यहाँ पर आपको पैन नंबर और डेट ऑफ बर्थ डाल करके कैप्चा को फिल करके आप यहाँ पर सबमिट कीजिएगा तो आपको फिलहाल शो कर जाएगा कि आपका आधार कार्ड में पैन पैन कार्ड, आपका पैन कार्ड में आधार कार्ड लिंक है या फिर नहीं। अगर लिंक रहेगा तो यहाँ पर शो कर जाएगा कि ऑलरेडी लिंक है, अगर नहीं लिंक रहेगा तो आपको शो करेगा कि हम आपका यहाँ पर पैन कार्ड में मोबाइल आधार नंबर लिंक नहीं है। तो फिलहाल दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर कुछ ये सर्वर का प्रॉब्लम चल रहा है, इसी वजह से ये आगे नहीं बढ़ पा रहा है। तो आप ट्राई करते रहिए, ट्राई करने के बाद आपका यहाँ पर सबमिट हो रहा है या फिर नहीं आप हमें कॉमेंट करके जरूर बताइएगा। ये तो हुआ दोस्तों ओटीपी वाला सिस्टम। अब हम चलते हैं फिंगरप्रिंट का सिस्टम जान लेते हैं कि फिंगरप्रिंट से हम कैसे करेंगे। दोस्तों फिंगरप्रिंट से करने के लिए आपको एनएसडीएल के माध्यम से पैन करेक्शन करना पड़ेगा। उसके लिए दोस्तों आपको आपके पास एनएसडीएल से पैन कार्ड करेक्शन करने के लिए यहाँ पर फिंगरप्रिंट के थ्रू आपको एक आईडी लेना पड़ेगा। अगर नहीं है तो आप नियरेस्ट एनएसडीएल सेंटर जाकर के आप वहां से अपना एक अपना पैन कार्ड करेक्शन करा सकते हैं और साथ ही साथ अपना आधार कार्ड को लिंक करा सकते हैं। अब नियरेस्ट अपना आधार सेंटर कैसे, अपना पैन सेंटर कैसे चेक करेंगे उसके बारे में हम जान लेते हैं। तो चलिए यहाँ पर हम सर्च करते हैं गूगल। गूगल सर्च करने के बाद दोस्तों हम यहाँ पर सर्च करेंगे एनएसडीएल पैन सेंटर फाइंड। दोस्तों ये हम सर्च करेंगे और यहाँ पर हमारे एनएसडीएल का एक ऑफिशियल वेबसाइट मिल जाएगा। इस पर हम अपना एनएसडीएल का सेंटर सर्च कर सकते हैं। यहाँ पर बाय पिन कोड आप सर्च कर सकते हैं, बाय स्टेट कंट्री भी सर्च कर सकते हैं। तो मैं अपना एक बार पिन कोड डाल करके देख लेता हूँ, सर्च करता हूँ यहाँ पर मेरे अंडर में है या फिर नहीं। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे अंडर में अभी दोस्तों मेरे पिन कोड पर इतना सारा यहाँ पर पैन सेंटर है अभी। अगर दोस्तों आप भी अपना पैन सेंटर इस एड्रेस पर लिस्ट कराना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट कीजिए। कमेंट कीजिएगा तो मैं दोस्तों आपको एक आईडी दूंगा जिसके माध्यम से आप फिंगरप्रिंट से पैन कार्ड बना भी सकते हैं, करेक्शन भी कर सकते हैं और आपका ये लिस्ट भी हो जाएगा आपका सेंटर। जैसे दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर सेंटर का नाम है और दोस्तों यहाँ पर उनका नाम है, उनका एड्रेस है पूरा, यहाँ पर ईमेल आईडी भी है। इसी तरीके से दोस्तों आपका भी यहाँ पर लिस्टिंग हो जाएगा। अगर आप चाहते हैं तो आप हमें कॉमेंट करके जरूर बताइए। अब दोस्तों यहाँ पर हम समझा देते हैं कि आपका ये कैसे होगा। जैसे ही दोस्तों आप यहाँ पर अपना करेक्शन फॉर्म फिलअप करेंगे, आपका फिंगरप्रिंट से केवाईसी होगा। जैसे केवाईसी होगा दोस्तों आपका आधार कार्ड से पैन कार्ड लिंक हो जाएगा। यही दो मेथड है अभी दोस्तों यहाँ पर आधार कार्ड से पैन कार्ड लिंक करने का। आपका इनकम टैक्स डिपार्टमेंट से बंद है तब पर भी ये एक दोस्तों नया तरीका निकल करके आया जिसके माध्यम से आप यहाँ पर करेक्ट अपना आधार कार्ड से पैन कार्ड लिंक कर सकते हैं। यही थी छोटी सी अपडेट दोस्तों आपको इस वीडियो में। वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में एक नया नेक्स्ट टॉपिक के साथ।